नमस्कार, स्वागत है एक नए वीडियो में। आज हम पढ़ेंगे class 6 के NCERT का चैप्टर तीसरा, जो सभी स्टेट बोर्ड्स की एग्ज़ाम्स के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। चैप्टर की हमारी हेडिंग है आरंभिक नगर, यानी हम मानव उत्पत्ति के बारे में जिस रूप में पढ़ रहे हैं उसमें हम आज आरंभिक नगरों के बारे में पढ़ेंगे कि शुरुआत के जो प्रारंभिक शहर थे जहाँ पे लोग रहा करते थे वो किस प्रकार के थे। ठीक है, अब ये यहाँ पे पैराग्राफ दिया हुआ है जिसमें पुराने भवन के संरक्षण और उसके महत्व के बारे में जसपाल और हरप्रीत बात कर रहे हैं। वो लोग एक खंडर की तारीफ़ कर रहे थे जिसे गली के बच्चे भूत का घर कहा करते थे। एक ने उसकी वास्तुकला को देख वास्तुकला को देखते हुए कहा कि आपने क्या कहीं पर लकड़ी की इन इतनी सुंदर नक्काशी देखी है। दूसरी महिला ने कहा, हमें मंत्री जी को पत्र लिखकर कहना चाहिए कि वह इस खूबसूरत घर को सुरक्षित रखने के लिए इसकी मरम्मत करने की व्यवस्था करें। यहाँ पे दोनों जो हैं वो पुरानी चीज़ों के संरक्षण की बात कर रहे हैं। और अब आगे हम चलते हैं हड़प्पा की कहानी की तरफ। अक्सर पुरानी इमारतें अपनी कहानी बताती हैं। लगभग डेढ़ सौ साल पहले जब पंजाब में पहली बार रेलवे लाइनें बिछाई गई, डेढ़ सौ साल पहले मतलब लगभग अठारह सौ सत्तावन से लेकर अठारह सौ बहत्तर के बीच में बिछाई गई, तो इस काम में जुटे इंजीनियरों को अचानक हड़प्पा का सभ्यता का पूरा स्थल मिला। ठीक है, जो आधुनिक पाकिस्तान में स्थित है। अगर आपसे यहाँ पे प्रश्न पूछे कि हड़प्पा का स्थल कहाँ है, तो आप ये कह सकते हैं कि हड़प्पा का स्थल पाकिस्तान में है। आप इन सामान्य चीज़ों को याद रखिएगा। उन्होंने सोचा कि एक ऐसा खंडर होगा जहाँ से अच्छी ईंटें मिलेगी। उन्होंने हड़प्पा सभ्यता का जो स्थान था वहाँ से ईंटों को उखाड़ लिया और हज़ारों ईंटें उखाड़ ले गए जिनसे रेलवे लाइनें बिछाई गई। इससे कई इमारतें पूरी तरह नष्ट हो गई। उसके बाद लगभग 80 साल पहले पुरातत्वविदों ने, पुरातत्वविदों के बारे में आप जानते हैं जो इतिहास का अध्ययन करते हैं, <clears throat> उन्होंने इस स्थल को ढूंढा और पता चला कि यह खंडर उपमहाद्वीप का सबसे पुराना शहर, उपमहाद्वीप के सबसे पुराने शहरों में से एक है। 80 साल पहले यानी लगभग 1920-21 के समय पुरात इतिहासकारों ने, पुरातत्वविदों ने जो है इसे खोजा और पता लगा कि ये उपमहाद्वीप के सबसे पुराने शहरों में से एक है। चूँकि इस नगर की खोज सबसे पहले हुई थी, इसलिए इसके बाद मिलने वाले इस तरह के सभी पुरास्थलों, जो इमारतों और चीज़ें मिली, उन्हें हड़प्पा सभ्यता की इमारतें कहा गया। अब इसका नाम हड़प्पा सभ्यता क्यों पड़ा, अगर कोई आपसे पूछे तो आप क्या कहेंगे? तो हड़प्पा सभ्यता नाम इसलिए पड़ा क्योंकि हड़प्पा जो है वो सबसे पहले खोजा गया स्थान था। क्या था? ये था सबसे पहले खोजा गया स्थान क्या था? हड़प्पा। ठीक है, इन शहरों का निर्माण लगभग आज से सैंतालीस सौ साल पहले हुआ था, यानी इन शहरों का निर्माण लगभग सत्ताईस सौ बीसी या फिर ईसा पूर्व के मध्य हुआ था। अब हम बात कर लेते हैं ये नगर कहाँ तक पाए जाते हैं। तो यह नगर आधुनिक पाकिस्तान के पंजाब और सिंध प्रांतों के अलावा भारत के गुजरात, राजस्थान, हरियाणा और पंजाब के प्रांतों में भी मिले हैं। यहाँ प्रत्येक जगह पे जो है वो अलग-अलग विशेषताएं मिली हैं, जैसे मिट्टी के लाल बर्तन जिन पर काले रंग के चित्र बने हुए थे, पत्थर की बाट, मोहरें, मणके, तांबे के उपकरण और पत्थर के लंबे ब्लेड आदि जो है वो यहाँ पे मिले हैं। अब हम बात करते हैं कि जो पुरातात्विक नगर थे इनकी विशेषताएं क्या थी। तो इन नगरों में से कई को दो या उससे ज़्यादा हिस्सों में विभाजित किया गया था। ठीक है, इन नगरों को दो या दो से ज़्यादा हिस्सों में विभाजित किया गया था। प्राय पश्चिमी भाग छोटा था लेकिन ऊंचाई पर बना था, पूर्वी हिस्सा बड़ा था लेकिन निचले इलाके में था। ऊंचाई पर जो बना गया था उसे कहते थे सिटाडेल, जहाँ पे राजकीय बिल्डिंगें होती थी। ऊंचाई वाले भाग को पुरातत्व ने जो है वो नगर दुर्ग कहा है, सिटाडेल जिसे हम कह सकते हैं। निचले हिस्से को लोअर टाउन या फिर निचला नगर कहा गया है। दोनों हिस्सों की तो चार दीवारियाँ थी वो पक्की ईंटों से बनी गई थी। किससे बनी थी? पक्की ईंटों से। और ईंटें जो है वो इतनी मजबूत थी कि उनकी दीवारें आज तक खड़ी रही हैं। ठीक है, और ये जो हड़प्पाकालीन सभ्यता के जो स्थल हैं, ये चन्हुदारो, मोहनजोदड़ो, सिंधु नदी जो है उसके आसपास ही ये स्थल जो है वो हैं। रावी नदी, चेनाब नदी, झेलम नदी, कालीबंगा, राखीगढ़ी, ये दोनों हरियाणा के, राखीगढ़ी हरियाणा के अंदर, कालीबंगा राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले के अंदर है। गंवेरी वाला, चन्हुदाड़ो, धोलावीरा, सुरकोटड़ा, ये लोथल, ये सब, ये, ये सब कहाँ पे हैं? ये सब है गुजरात के अंदर। ठीक है, और माफ़ कीजिएगा, ये सब हैं गुजरात के अंदर। ठीक है, कुछ नगरों में नगर, नगर दुर्ग की कुछ खास इमारतें बनाई गई थी। मिसाल के तौर पर मोहनजोदड़ो में खास तालाब है जिसे पुरातत्वविदों ने महान स्नानागार कहा है। अब यहाँ से प्रश्न क्या आ सकता है? यहाँ से प्रश्न आ सकता है कि महान स्नानागार कहाँ स्थित है? तो महान स्नानागार जो है, चलिए हम लिख लेते हैं, आप भी लिख लीजिए कि महान स्नानागार कहाँ स्थित है। तो महान स्नानागार स्थित है मोहनजोदड़ो में। कहाँ पर? मोहनजोदड़ो में महान स्नानागार स्थित है।
और इस स्नानागार में जो है ईंट और प्लास्टर का इस्तेमाल किया गया था, ईंट और प्लास्टर का इस्तेमाल किया गया था, जिससे पानी का रिसाव रोकने के लिए उसके ऊपर चारकोल यानी कोयले की जो है चारकोल लिक्विड जो होता है कोल की तरह उसका उपयोग किया गया था। दोनों तरफ से उतरने के लिए सीढ़ियाँ, चारों ओर कमरे, पानी भरने के लिए कुआँ और यहाँ पे विशेष अवसरों पर स्नान करने के लिए ये बनाया गया था। ठीक है, तो आपसे अगर कोई पूछे कि महान स्नानागार कहाँ है तो उसका आपको जवाब देना है मोहनजोदड़ो में है और इसका उपयोग जो है नागरिकों द्वारा विशेष अवसरों पर स्नान के लिए किया गया। अब अगर कोई आपसे पूछे कि अग्निकुंड के साक्ष्य कहाँ कहाँ मिले हैं तो आपको जवाब देना है कालीबंगा और लोथल में जो है वो अग्निकुंड के साक्ष्य मिले हैं। ये प्रश्न आपसे कई बार पूछा जा चुका है, कई बार पूछा जाएगा कि अग्निकुंड के साक्ष्य कहाँ मिले हैं, तो अग्निकुंड के साक्ष्य मिले हैं कालीबंगा और लोथल में जो है वो अग्निकुंड के साक्ष्य मिले हैं। इम्पोर्टेंट है, लिख लीजिए कि अग्निकुंड के साक्ष्य कहाँ मिले हैं, तो अग्निकुंड के साक्ष्य मिले हैं कालीबंगा और लोथल में। संभवतः यज्ञ के लिए उपयोग किए जाते होंगे। हड़प्पा, मोहनजोदड़ो और लोथल जैसे कुछ नगरों में बड़े-बड़े भंडार गृह भी मिले हैं। ठीक है, तो यहाँ तक हो गया। यहाँ पे यही प्रश्न इंपॉर्टेंट है कि अग्निकुंड जो है वो कौन-कौन से नगरों में मिले हैं, तो कालीबंगा और लोथल में अग्निकुंड जो है वो मिले हैं। अब हम आते हैं इसकी नगरीय व्यवस्था पर, तो भवन, नाले और सड़कें जो हैं वो किस प्रकार की थीं। तो यहाँ पे महान स्नानागार का चित्र दिया हुआ है, इस प्रकार से ये था। और ये कहाँ स्थित है महान स्नानागार, एक बार फिर मैं आपको बता देता हूँ, महान स्नानागार स्थित है मोहनजोदड़ो में। कहाँ पर स्थित है? मोहनजोदड़ो में। ठीक है, अब नगर की बात कर लेते हैं। इन नगरों पर घर आमतौर पर एक या दो मंजिले होते थे। ठीक है, घर के आंगन में चारों ओर कमरे बनाए जाते थे। आंगन जो है वो, जैसे मान लीजिए ये आंगन हो गया, तो इधर भी कमरा है, इधर भी कमरा है, इधर भी कमरा है, चारों तरफ जो है मान लीजिए ये देखिए इधर इस प्रकार से जो है बीच में घर का आंगन रखा जाता था। और कुछ घरों में कुएँ भी पाए गए हैं। ठीक है, कई नगरों में ढके हुए नाले थे, यानी नालों की व्यवस्था जो है उसके लिए हड़प्पा प्रसिद्ध था और नाले भी थे यहाँ पे। इन्हें सावधानी से सीधी लाइन में बनाया जाता था। हर नाली में हल्की ढलान होती थी ताकि पानी आसानी से बह सके। अक्सर घरों की नालियों को सड़कों की नालियों से जोड़ दिया जाता था, जो बाद में बड़े नालों में मिल जाती थी और ढके होने के कारण इसमें जगह जगह मेन होल बन, मेन होल यानी सफाई के लिए, जिससे हम उनकी देखभाल, जैसे तो वो पिट नहीं बनाते क्या अपने जो होते हैं घर में, तो सफाई के लिए बनाए गए थे। अब हम बात करते हैं हड़प्पा सभ्यता के नगरीय जीवन के बारे में।
तो हड़प्पा के नगरों में बड़ी हलचल रहा करती थी। यहाँ पर ऐसे लोग रहते होंगे जो नगर की खास इमारतें बनाने की योजना में जुटे रहते थे। ठीक है, यह संभवतः यहाँ के शासक थे। यह भी संभव है कि शासक लोगों को भेजकर दूर दूर से धातु, बहुमूल्य पत्थर और अन्य उपयोगी चीज़ें मंगवाते थे। शायद शासक लोगों को खूबसूरत मनकों तथा सोने चांदी से बने आभूषणों जैसी कीमती चीज़ों को अपने पास रखते होंगे। यहाँ पे नगरों में लिपिक भी होते थे जो मोहरों पर कुछ ना कुछ लिखते थे, क्योंकि यहाँ की लिपि जो है वो अभी डिसाइफर नहीं हुई है, यहाँ पे उसको जो है वो हल नहीं किया गया है, तो अभी तक हम अनजान हैं कि वो क्या लिखते थे। इसके अलावा नगरों में शिल्पकार, स्त्री पुरुष भी रहते थे जो घरों या किसी उद्योग स्थल की तरह तरह की चीज़ें बनाते होंगे। लोग लंबी यात्राएँ भी करते हैं, वहाँ से उपयोगी वस्तुएँ भी लाते, यानी एक स्थान से दूसरे स्थान पर व्यापार जो है वो चलता था। और ये सड़क है और उसके अंदर जो ये नाला बना हुआ है वो यहाँ पे दिखाया गया है। और ये एक कुआँ है जो हड़प्पा के किसी घर के अंदर बना हुआ पाया गया है। और ये जो है वो हड़प्पा की मोहरें हैं। क्या है ये? हड़प्पाकालीन मोहरें हैं। और ये कुछ यहाँ पे जो है मिट्टी के खिलौने पाए गए हैं वो हैं। अब हम बात करते हैं नगर और नए शिल्प के बारे में। आओ अब कुछ ऐसी चीज़ों का अध्ययन करें जो हड़प्पा नगरों से प्राप्त हुई हैं। ठीक है, अब हम हड़प्पा के नगर से जो चीज़ें प्राप्त हुई हैं उनका अध्ययन करते हैं। जैसे इसमें अधिकतर पत्थर, शंख, तांबे, कांसे, सोने और चांदी जैसी धातुओं से बनाई गई वस्तुएँ थी। तांबे, कांसे के औजार, हथियार, गहने और बर्तन बनाए जाते थे। सोने और चांदी से गहने और बर्तन बनाए जाते थे। यहाँ मिली सबसे आकर्षक वस्तुओं में मन के बाट और फलक जो हैं वो पाए जाते हैं। अब आप इन पत्थर के बाटों को देखिए, ठीक है, जो वज़न तोलने के काम आते हैं, कितनी खूबसूरती के साथ जो है वो इनको बनाया गया है। किस प्रकार से उनकी जो आप स्किल्स देखिए कि किस प्रकार से कितनी प्योरिटी के साथ, कितनी शेप को ध्यान में रखते हुए ये बनाए गए हैं। ठीक है, इनमें बाटों को बनाने के लिए कौन से किसका उपयोग किया गया है? बाटों को बनाने के लिए चर्ट पत्थर का उपयोग किया गया है। चर्ट पत्थर का आप याद रखिए कि हड़प्पा कालीन सभ्यता में बाटों को बनाने के लिए कौन सी चीज़ का उपयोग किया गया, तो वो चर्ट पत्थर का उपयोग हड़प्पा कालीन सभ्यता में बाटों को बनाने के लिए किया गया है। ठीक है, अब ये जो हैं ये हैं मणके, यानी बीड्स, मणके जो हैं ये आभूषणों के तौर पर काम में लिए जाते थे। और ये किससे बनाए जाते थे? ये कार्नीलियन पत्थरों से बनाए जाते थे। पत्थरों को काट कर तराश कर जो है ये मणके जो है वो बनाए जाते थे। किससे ये बनाए जाते थे? कार्नीलियन मणके बनाए जाते थे कार्नीलियन, कार्नीलियन पत्थरों से, और <clears throat> बाट बनाए जाते थे चर्ट पत्थरों से। ठीक है, और हड़प्पा सभ्यता के लोग जो हैं पत्थर की मोहरें बनाते थे। इन मोहरों पर सामान्यतः जानवरों के चित्र मिलते हैं। हड़प्पा सभ्यता के लोग जो हैं वो काले रंग से डिज़ाइन किए गए खूबसूरत लाल मिट्टी के बर्तन जो हैं वो भी बनाते थे। और यहाँ पे जो मूल रूप में हम अगर कह सकते हैं कि कढ़ाईदार वस्त्र जो हैं वो भी हड़प्पाकालीन सभ्यता के दौरान कढ़ाई के वस्त्र भी बनाए जाते थे। तो ये हड़प्पा सभ्यता की कुछ महत्वपूर्ण विशेषताएँ आप लोग जो हैं वो पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो ये ये चीज़ें जो हैं वो हड़प्पा इन इन चीज़ों के लिए फेमस था। ये जो स्टेचू आप देख रहे हैं वो भी उसी समय का है जिस समय हड़प्पाकालीन लोगों द्वारा ये बनाया गया था। अब एक और है कि संभवतः सात हज़ार साल पहले मेहरगढ़ में कपास की खेती होती थी। आप ये बात लिख सकते हैं कि सबसे पहले कपास की खेती कहाँ पे होती थी, तो कपास की खेती सबसे पहले मेहरगढ़ में है जो बलूचिस्तान में स्थित है। मेहरगढ़ बलूचिस्तान में स्थित है। कहाँ पर स्थित है मेहरगढ़? बलूचिस्तान में, जहाँ पर सबसे पहले कपास की खेती होती थी। और अब ये तो बात ये हो गई कि कपास की खेती सबसे पहले कहाँ होती थी। कपास की खेती सबसे पहले होती थी, कपास की खेती, कपास की खेती सबसे पहले होती थी मेहरगढ़ में। कहाँ पे? मेहरगढ़ में। और कपड़े के टुकड़ों के अवशेष कहाँ मिलते हैं? कपड़ों के टुकड़ों के अवशेष मिलते हैं मोहनजोदड़ो में, ठीक है। कपड़ों के अवशेष कहाँ मिलते हैं? कपड़ों के अवशेष मिलते हैं मोहनजोदड़ो में। कहाँ मिलते हैं कपड़ों के अवशेष? कपड़ों के अवशेष मिलते हैं मोहनजोदड़ो में। और चांदी का फूलदान के ढक्कन तथा कुछ अन्य तांबे की वस्तुओं से चिपके हुए मिले हैं, ठीक है। पक्की मिट्टी तथा फैन से बनी तकलियाँ सूतकताई का संकेत देती हैं। अब यहाँ पे याद रखने योग्य बात यह है कि कपास की खेती सबसे पहले मेहरगढ़ में शुरू हुई और कपड़ों के अवशेष सबसे पहले मिले कहाँ पे? मोहनजोदड़ो में सबसे पहले कपड़ों के अवशेष मिले हैं। और जो वस्तु का निर्माण है वो अधिकतर वस्तुओं का निर्माण जो है वो विशेषज्ञ जो होते थे पर्टिकुलर चीज़ के, उन्हीं के द्वारा अधिकतर वस्तुओं का निर्माण जो है वो किया जाता था। जैसे पत्थर तराशना, मन के चमकाना या फिर मोहरों पर पच्चीकारी करना आदि जो हैं वो विशेषज्ञ ही करते थे, ठीक है। हर व्यक्ति विशेषज्ञ नहीं हो सकता था। हमें यह पता नहीं है कि क्या सिर्फ पुरुष ऐसे काम, मतलब इस बारे में हमें कोई जानकारी नहीं है कि वहाँ पे जो है वो महिला थी या पुरुष थी। सब अपने अपने अलग अलग कार्यों में विशेषज्ञों का रूप अदा करते थे। अब पूर्ण रूप से कौन किस कार्य में विशेषज्ञ था इसकी जानकारी जो है हमें नहीं प्राप्त हो सकी। अब आप जो हैं वो इनको किसी भी बुक्स में आप अगर ये जो बॉक्सेस में दिए हुए चीज़ें होती हैं इन्हें अगर आप छोड़ते हैं तो आप निश्चित रूप से अपने दो या चार नंबर प्रत्येक परीक्षा में छोड़ते हैं। अब फैयांस देखिए, ये पत्थर और शंख प्राकृतिक तौर पर पाए जाते हैं, लेकिन फैयांस को कृत्रिम रूप से तैयार किया जाता है। बालू या स्फटिक पत्थरों के चूर्ण को गोंद में मिलाकर इनसे वस्तुएँ बनाई जाती हैं, ठीक है। <clears throat> फैयांस बनता किससे है? बालू या स्फटिक पत्थरों के चूर्ण को गोंद में मिलाकर जो है ये फैयांस जो है वो बनता है।
अब ये फैन से क्या क्या बनाए जाते हैं? फैन से मनके, चूड़ियाँ, बाले बाले और छोटे बर्तन बनाए जाते हैं। अब अगला आ गया कि कच्चे माल की खोज में। मान लीजिए कि अगर आपको कोई बड़ा व्यवसाय करना है, कोई बड़ा काम करना है, तो कोई चीज़ को बनाने के लिए हमें जो है वो रॉ मटेरियल चाहिए, कच्चा माल चाहिए। तो इसके लिए जो हड़प्पाकालीन लोग वो है क्या करते थे, वो जैसे मान लीजिए कि लकड़ी है, धातु है, अयस्क है, ये प्राकृतिक रूप से उपलब्ध कच्चे माल हैं, फिर भी इनसे कई तरह की चीज़ें बनाई जाती हैं। मिसाल के तौर पर किसानों द्वारा पैदा किए गए कपास को कच्चा माल कहते हैं। कपास कच्चा माल है जिससे क्या बनता है, कताई बुनाई के बाद कपड़ा तैयार किया जाता है। हड़प्पा के लोगों को कई चीज़ें वहीं मिलती थी, लेकिन उनको तांबा, लोहा, सोना, चांदी और बहुमूल्य पत्थर जैसे पदार्थों को वो दूर दूर से आयात भी किया करते थे। ठीक है, हड़प्पा के लोग तांबे का आयात संभवतः आज के राजस्थान से करते थे। आप ये लिख लीजिए कि तांबे का आयात जो है वो राजस्थान के खेतड़ी से किया जाता था। खेतड़ी से तांबे का आयात किया जाता था। तांबे का आयात राजस्थान के खेतड़ी इलाके से किया जाता था। तांबे का आयात खेतड़ी से, और पश्चिम एशियाई देश ओमान से भी तांबे का आयात किया जाता था। अगर आपसे पूछे कि कौन से देश से तांबे का आयात किया जाता था, तो ओमान जो पश्चिम एशियाई देश है वहाँ से भी तांबे का आयात जो है वो किया जाता था। और टिन का आयात ईरान और अफ़गानिस्तान से, टिन का आयात ईरान और अफ़गानिस्तान से, तांबे का ओमान से, सोने का आयात कर्नाटक। ये बात आप याद रखिएगा कि सिंधु घाटी सभ्यता के लोग जो हैं वो सोने का आयात, सोने का आयात कहाँ से करते थे? तो सोने का आयात करते थे वो कर्नाटक से। और बहुमूल्य पत्थर का आयात जो है वो गुजरात से किया जाता था। इसीलिए गुजरात के लोथल के अंदर जो है वो एक मणके की फैक्ट्री भी पाई गई है। आपको ये बात याद रखनी है। अब ये चीज़ें आपने कर ली। अब चीज़ों को एक दूसरी जगह से एक से दूसरी जगह ले जाने के लिए जो है वो बैलगाड़ियों का उपयोग किया जाता था। अब हम पढ़ेंगे कि नगरों में रहने वालों के लिए भोजन जो है वो उसकी व्यवस्था किस प्रकार से होती थी। तो लोग नगरों के अलावा गाँव में भी रहा करते थे। वे अनाज उगाते, जानवर पालते, किसान और चरवाहे शहरों में रहने वाले शासक, लेखकों, दस्त दस्तकारों को खाने के सामान देते। पौधों के अवशेषों से पता चलता है कि हड़प्पा के लोग जो है वो गेहूँ, जौ, दालें, मटर, धान, तिल और सरसों उगाते थे। तो ये प्रमुख फसलें हैं जो वो उगाते थे। आप लिख सकते हैं, लिखना चाहें तो। ये हैं गेहूँ, ठीक है, लिखिए गेहूँ, जौ, दालें, मटर, धान, तिल और सरसों वो लोग उगाते थे। ज़मीन की जुताई के लिए हल का प्रयोग कोई जो है वो एक नई बात थी उस समय। हड़प्पा काल के हल तो नहीं बच पाए, लेकिन क्योंकि वे प्राय लकड़ी से बनाए गए थे, लेकिन हल के आकार के खिलौने मिले हैं। इस क्षेत्र में बारिश कम होती है, इसलिए सिंचाई के लिए लोगों ने कुछ तरीके अपनाए होंगे। संभवतः पानी का संचय किया जाता होगा।
अब ये जो हल है ये कहाँ मिला, इसमें भी ये इसको आप लिख लीजिए, ये हमको बनावली हरियाणा के अंदर हल का ये आकृति जो है, हल की आकृति हमें बनावली हरियाणा के अंदर जो है वो हल की आकृति हमें मिली है। कहाँ पे? बनावली हरियाणा के अंदर हल की आकृति मिली है। हड़प्पा के लोग गाय, भैंस, भेड़ और बकरियां पालते थे। बस्तियों के आसपास तालाब और चारागाह होते थे, लेकिन सूखे महीनों में मवेशियों को झुंडों को चारा पानी की तलाश में दूर दूर तक जो है वो ले जाना ले जाते थे, जैसे आज के समय कई स्थानों पर होता है। अब हम एक स्पेसिफिक चलते हैं गुजरात में हड़प्पाकालीन नगर का सूक्ष्म निरीक्षण, माफ़ कीजिएगा, ठीक है। तो अब हम देखते हैं धोलावीरा। तो धोलावीरा सबसे पहले तो क्या प्रश्न पूछा जा सकता है, कहाँ है? तो धोलावीरा है भाई गुजरात में, ठीक है। गुजरात में कहाँ पे? गुजरात में है कच्छ इलाके में। कच्छ में कहाँ पे? तो कच्छ में एक खादिर बेत, कहाँ पे? ये है खादिर बेत में, ठीक है, जहाँ हड़प्पा सभ्यता के कई नगर दो भागों में विभक्त थे। धोलावीरा को तीन भागों में बांटा गया था। इंपॉर्टेंट बात है, लिख लीजिए कौन सा नगर तीन भागों में बांटा गया था? तो इसका जवाब है धोलावीरा। कितने भागों में धोलावीरा बांटा गया था? तीन भागों में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, धोलावीरा नगर को तीन भागों में बांटा गया था। धोलावीरा गुजरात की में स्थित है, कच्छ के आसपास खादिर बेत जगह है, खादिर बेत के पास जो है वहाँ पे स्थित है, ठीक है। इसमें खुला ग्राउंड था जिसमें सार्वजनिक आयोजन किए जाते थे। अवशेषों में हड़प्पा लिपि के बड़े बड़े अक्षरों को पत्थरों में खुदा पाया गया है, ठीक है। इन अभिलेखों में संभवतः लकड़ी में जड़ा गया था। यह एक अनोखा अवशेष है क्योंकि आमतौर पर हड़प्पा के लेखक मोहर जैसी छोटी वस्तुओं पर पाए जाते हैं। लकड़ी में जड़ा विशाल अभिलेख कहाँ पाया गया है? लकड़ी में जड़ा विशाल अभिलेख अगर कोई आपसे पूछे तो आपको सीधा सीधा उत्तर देना है धोलावीरा गुजरात के अंदर। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। गुजरात की खंबात की खाड़ी में मिलने वाली साबरमती की एक उपनदी के किनारे बसा लोथल नगर एक ऐसे स्थान पर बसा था जहां कीमती पत्थर जैसा जो अब अब आप ये बात याद रख लीजिए, लोथल में बंदरगाह था, पोतगाह बंदरगाह कहाँ था? लोथल। रीट में पूछा जा चुका है, लोथल में था। ये इम्पोर्टेंट है, हर एग्जाम में आता है कि लोथल में क्या था, तो लोथल में था पोतगाह। ठीक है, हाँ ये चीज़ों का एक महत्वपूर्ण केंद्र था। इस नगर में एक भंडार गृह भी था। भंडार गृह में मोहरें और मुद्रांकन या मोहरबंदी गीली मिट्टी पर दबाने से उनकी छाप जो है वो मिली है। ये बात भी आप याद रख लीजिए। यहाँ पर एक इमारत मिली है जहाँ संभवतः मन के, अब ये देख लीजिए, मणकों की फैक्ट्री, मणकों की, मणकों की फैक्ट्री कहाँ पर है? मणकों की फैक्ट्री, मणकों की फैक्ट्री है लोथल। लोथल कहाँ है? लोथल है गुजरात के अंदर। दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने बता दिया आपको। पोतगा कहाँ है? पोतगा लोथल गुजरात। मणकों फैक्ट्री कहाँ है? लोथल गुजरात के अंदर। ठीक है, अब मुद्रा और मोहर और मुद्रांकन या मोहरबंदी। मोहरों का प्रयोग सामान से भरे उन डिब्बों या थैलों को चिन्हित करने के लिए किया जाता था जिन्हें एक जगह से दूसरी जगह भेजा जाता था। थैले को बंद करने के बाद उन्हें मुहाने पर गीली मिट्टी पोत कर उन पर मोहर लगाई जाती थी। मोहर की छाप को मोहरबंदी कहते हैं। इंपॉर्टेंट है, अगर कोई आपसे पूछे कि मोहरबंदी किसे कहते हैं तो मोहर की छाप को मोहरबंदी कहते हैं। अब एक और आ जाता है कि इस सभ्यता का आखिरकार इतनी विकसित सभ्यता का अंत कैसे हुआ, तो अंत जो है वो आज तक एक रहस्य है। लगभग उनचालीस सौ साल पहले एक बड़ा बदलाव देखने को मिलता है। उनचालीस सौ साल पहले मतलब लगभग उन्नीस सौ ईसा पूर्व जो है वो एक बड़ा बदलाव देखने को मिलता है। अचानक लोगों ने इन नगरों को छोड़ दिया। लेखन, मोहर और बाटों का प्रयोग बंद हो गया। दूर दूर से कच्चे माल का आयात काफ़ी कम हो गया। मोहनजोदड़ो में सड़कों पर कचरे के ढेर लगने लगे। जल निकास प्रणाली नष्ट हो गई और सड़कों पर ही झुग्गीनुमा घर बनाए जाने लगे। तो ये क्यों हुआ कुछ पता नहीं। कुछ विद्वानों का कहना है नदियाँ सूख गई, किसी का कहना है जंगलों का विनाश हो गया। इसका कारण ये हो सकता है कि ईंट ईंट पकाने के लिए जब इतनी बड़ी जब एक सभ्यता विकसित होती है तो जब ईंट पकाने के लिए जितनी पकी हुई ईंटें वहाँ पे थी तो कितने पेड़ पौधे काटे गए होंगे, उनसे जो है आसपास के लिए घास, चारागाह और ये मैदान सारे समाप्त हो गए, सूखा हो गया, बाढ़ आ गई। इन्हीं कारणों से जो है संभवतः लगभग ये सभ्यता समाप्त हो गई। ऐसा लगता है शासकों का नियंत्रण समाप्त हो गया और परिवर्तन का स्तर जो है बिल्कुल साफ दिखाई देता है। आधुनिक पाकिस्तान के सिंध और पंजाब की बस्तियां उजड़ गई। कई लोग पूर्व और दक्षिण में नए नई छोटी बस्तियों में जाकर बस गए। इससे लगभग चौदह सौ साल बाद नए नगरों का विकास हुआ। इनके बारे में हम आने वाले चैप्टरों में पढ़ेंगे। और ये मिस्र के बारे में यहाँ पे कुछ जानकारी दी गई है जो हमें हमारे लिए कोई ज़्यादा आवश्यक है नहीं। अब आप ये देख लीजिए, बहुमूल्य पत्थर, बहुमूल्य पत्थर जो है वो गुजरात से सोना कर्नाटक से, टिन अफगानिस्तान से और तांबा राजस्थान से। और यही कुछ प्रश्न थे। तो ये चैप्टर जो हमने बड़े अच्छे तरीके से पढ़ा। आशा करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद आप सभी का।